Aap aye bahaar ayee 1971 की बॉलीवुड फिल्म है, जिसका निर्माण, निर्देशन और लेखन मोहन कुमार ने किया है। इसमें राजेंद्र कुमार, साधना शिवदासानी, राजेंद्रनाथ और प्रेम चोपड़ा हैं। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के संगीत के कारण ये फिल्म अत्यधिक सफल रही। रोहित, राजेंद्र कुमार, विस्की, राजेंद्र नाथ और कुमार, प्रेम चोपड़ा बचपन के दोस्त हैं। विस्की के साथ अपनी संपत्ति की यात्रा के दौरान रोहित की मुलाकात खूबसूरत नीना से होती है और उसे उससे प्यार हो जाता है। इसके बाद वह उसके पिता से मिलता है जहां उनका उचित परिचय होता है और वह भी उससे प्यार करने लगती है। अनजाने में कुमार नीना को शादी का प्रस्ताव भी भेजता है, लेकिन नीना बिना किसी दिलचस्पी के उसकी तस्वीर देखने से पहले ही फाड़ देती है। ये सुनकर कुमार को बुरा लगा। वह बदला लेने की योजना बनाता है और नीना और रोहित की शादी से कुछ समय पहले, जब शादी आधिकारिक तौर पर तय हो जाती है, उसी रात नीना अनजाने में कुमार के सामने आत्मसमर्पण कर देती है, यह मानते हुए कि वह रोहित है। नीना के साथ छेड़छाड़ के बाद रोहित और कुमार दुश्मन बन जाते हैं। उनमें लड़ाई होती है और कुमार की बाईं आंख की रोशनी चली जाती है। यह महसूस करते हुए कि वह अब रोहित के लायक नहीं है, नीना ने उससे शादी करने से इनकार कर दिया। सच्चाई जानने पर उसके पिता को घातक दिल का दौरा पड़ा। नीना ट्रेन पकड़ती है और निकलने की कोशिश करती है, लेकिन अंदर बेहोश हो जाती है। रोहित ये देखता है और उसे बचाता है। नीना को पता चलता है कि वह कुमार के बच्चे से गर्भवती है और वह खुद को मारने की कोशिश करती है। रोहित ने उसे ऐसा करने से रोका और पास के शिव मंदिर में उससे शादी कर ली। कुमार को भी बच्चे के बारे में पता चलता है और वह इस पर चर्चा करने के लिए रोहित के घर जाता है।